मैं अमित शर्मा आपके अपने YouTube channel Darshan academy Khurja में आप सभी का स्वागत करता हूं। जैसा कि आप सभी लोगों का कंसर्न था, डाउट था कि चैप्टर वाइज कोर्स कब स्टार्ट होगा, तो उस समस्या का समाधान कर दिया गया है। Darshan Academy का ऐप बनकर तैयार है। आप प्ले स्टोर पर जाइए, उस पर Darshan Academy टाइप कीजिए तो आपको वहां पर हमारा ऐप तैयार मिलेगा। जैसे ही आप Darshan Academy टाइप करेंगे प्ले स्टोर पर, तो आपको इस लोगो के साथ में एक ऐप दिखाई देगा। आप इस ऐप को वहां से डाउनलोड कीजिए और डाउनलोड जैसे ही करेंगे आप उसे उसमें लॉगिन करेंगे तो लॉगिन करने के बाद में <clears throat> आपको उसमें कई सारे टैब्स दिखाई देंगे, जैसे test, course, batches, performance, attendance, current affairs, बहुत सारे टैब्स होंगे उसमें। तो उसमें से कुछ टैब्स आपको भरे हुए मिलेंगे, कुछ अभी खाली मिलेंगे क्योंकि वो अपडेट हो रहा है, धीरे धीरे करके उसमें इन्फॉर्मेशन आ रही है। ये ऐप हमने बहुत ही सूझबूझ के साथ में बनवाया है। इसमें आपको कई सारी एडिशनल चीज़ें मिलेंगी, जैसे सभी स्टूडेंट्स के लिए जो भी उसमें लॉगिन करेगा हर वीकेंड पर, सैटरडे या संडे में जो भी दिन टीम के द्वारा निर्धारित होगा, उसमें आपको ऑल इंडिया टेस्ट मिलेगा, फ्री टेस्ट, जो कि अपकमिंग एग्जाम्स जैसे अभी यूपीएसआई, जेल वार्डर या फिर एनटीपीसी, उन पर बेस्ड होंगे। आप उस टेस्ट को अटेम्प्ट कर सकते हैं। अटेम्प्ट करने के बाद में आप अपनी रैंक देख सकते हैं, कितने बच्चों ने अटेम्प्ट किया, उसमें आपके क्या मार्क्स है, कितने सही हैं, कितने गलत हैं, आपने किस क्वेश्चन में ज़्यादा टाइम दिया वो ये भी बताएगा आपको। मतलब स्मार्ट अप्रोच है पूरी, स्मार्ट प्लानिंग के साथ में बनाया गया सॉफ्टवेयर है वो, ठीक है। सेकंड क्या है कि उसमें एक चैट ऑप्शन आएगा, उसमें आप कोई भी क्वेरी हो, कोई डाउट हो, कोई क्वेश्चन हो, आप उसे टाइप कर सकते हैं। वो क्वेश्चन सीधे ही आपके टीचर के पास में पहुंचेगा, मतलब बीच में कोई भी नहीं है, आप और आपके टीचर के पास में सीधे इंफॉर्मेशन ट्रांसफर हो रही है और आपको उसका आंसर मिलेगा। तीसरा, करंट अफेयर्स के बारे में चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, करंट अफेयर्स उसमें अपडेट होती रहेंगी आगे आने वाले समय में। जैसे ही आप उसे डाउनलोड करोगे उससे तीन से चार दिन के अंदर उसमें करंट अफेयर्स आनी स्टार्ट हो जाएंगी। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको उसमें नए फीचर्स मिलेंगे। आप क्या कर सकते हैं कि जय उस ऐप को डाउनलोड करें और डाउनलोड करने के बाद में उसमें ऑल वीडियो में जैसे ही आप जाएंगे तो उसमें एक वीडियो मिलेगी, introduction to Darshan Academy app, उसमें आपको पूरी की पूरी जानकारी उपलब्ध करा दी जाएगी। आप देखिए उसे, अच्छे से समझिए ऐप को, ठीक है। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको काफ़ी पसंद आएगा, काफ़ी चीज़ें फ्री भी हैं उसमें, ठीक है। चलिए देखते हैं आज का क्वेश्चन, क्योंकि अभी हमारा जो मैं इस पे यूट्यूब पे आया हूँ वो तो आपके क्वेश्चन के लिए आया हूँ। तो देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन क्या है।
ये भी काफ़ी जो फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन है, कई एग्जाम्स में पूछा जा चुका है, इस तरीके की सीरीज पूछी जाती है। आपको क्वेश्चन दिखाई दे रहा होगा, नहीं तो मैं एक बार और बड़ा कर देता हूं इस क्वेश्चन को। देखिए ये क्वेश्चन है, ये कह रहा है find the value of given series up to 37 terms, 37 पदों तक। जैसे ये एक पद है, ये दो पद, तीन, चार, पांच, छह, सात, इसी तरीके से कितनी बार ये सीरीज आ रही है टोटल टर्म्स में, सैंतीस, थर्टी सेवन तक आ रही है। और कह रहा है आपको इसका सॉल्यूशन बताना है। तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि जब भी ऐसा क्वेश्चन आएगा आप एक चीज का ध्यान रखें कि ये एक सीरीज बेस्ड पैटर्न है। सीरीज जो है ये पूरे के पूरे एक पैटर्न पर बेस्ड है। आप इसे अच्छे से ऑब्जर्व करेंगे तो आप ये पाएंगे, आप अच्छे से ऑब्जर्व करना है, ध्यान से देखना है इसे। वन अपॉइंट टू ये पहला पद है, ये दूसरा है, ये तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, और छठे के बाद में सातवां पद वही है जो पहला है। इसका मतलब ये हो गया कि ये जो सीरीज है ये छह छह टर्म्स की सीरीज है, छह छह पदों के अंतर्गत बनने वाली एक सीरीज है, जिसमें कि छह पद कुछ ना कुछ रिजल्ट जनरेट कर रहे होंगे। हो सकता है वो रिजल्ट जीरो हो, एक हो, चार हो, पांच हो, कुछ भी हो सकता है वो रिजल्ट। वो आपको ऑब्जर्व करना पड़ेगा और देखना पड़ेगा कि वो कितने टर्म्स के बाद रिपीट हो रही है। हम देख पा रहे हैं कि जो पहला पद है आपका, जो ये, ये पहला पद है वो ही आपका सातवां पद है। इसका मतलब ये जो सीरीज है यहां से यहां तक एक कंप्लीट सीरीज है छह पदों में, छह के बाद सातवें पद पर वो रिपीट होने लगी है। तो आप इसमें छह छह के पेयर में रिजल्ट बना लें, देखें कि छह छह पदों का रिजल्ट क्या बनना है, क्योंकि आप देख पा रहे हैं यहाँ वन अपॉइंट टू है प्लस में, और यहां भी वन अपॉइंट टू है प्लस में, और प्लस में सो ऑन कर दिया, मतलब इसी तरीके से वो सीरीज आगे बढ़ रही है। ठीक है, तो मैं आपको बताऊंगा यहां पर कि आप छह पदों पर काम करें, ये है हमारा कंसर्न यहां पर अभी फिलहाल। ठीक है, हम देख पा रहे हैं कि वन अपॉइंट टू और यहां पर क्या आ रहा है माइनस वन अपॉइंट टू, इसका मतलब ये प्लस के वन अपॉइंट टू है, ये माइनस के वन अपॉइंट टू, तो दोनों आपस में क्या हो जाएंगे, कैंसिल आउट। ये वन अपॉइंट थ्री है, ये माइनस के वन अपॉइंट थ्री है, दोनों आपस में क्या हो जाएंगे, कैंसिल आउट। ये माइनस के वन अपॉइंट फोर है, ये प्लस के वन अपॉइंट फोर है, दोनों आपस में क्या हो जाएंगे, कैंसिल आउट। रिजल्ट तैयार है। इसका मतलब हर छह पदों का रिजल्ट क्या बनना है, जीरो। ये सीरीज छह पदों में चल रही है और छह का रिजल्ट क्या आ रहा है, जीरो। अब मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ रहा होगा कि ये क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है। ये कह रहा है कि कुल मिलाकर कितने पद हैं, सैंतीस, थर्टी सेवन। ये सैंतीस पद हैं, तो हर छह छह पदों पर रिजल्ट क्या जनरेट हो रहा है, जीरो। मान के चलो ये चौदह पद होते तो चौदह में छह छह के कितने पेयर बने, दो। पहले छह पद आएंगे, टर्म्स आएंगे, उसके बाद फिर छह आएंगे तो बारह हो गए, कितने बचेंगे, दो। तो हम दो का रिजल्ट निकाल लेंगे और सीधे सॉल्व। ये कहने लगता है इक्कीस पद, तो आप छह छह के तीन पद बनाएंगे, छह, तीन सीरीज बनेंगी, छह छह छह, और लास्ट में कितने पद बन जाएंगे, बचेंगे तीन। आप तीन का रिजल्ट निकाल लो, सीधे सॉल्व। अब हम यहां पर देख पा रहे हैं कि कितने पद हैं टोटल मिलाकर, सैंतीस, थर्टी सेवन, और हर छह पद में, हर छह पद में रिजल्ट क्या बनना है इसका, जीरो। तो यदि सैंतीस पद होंगे तो आपको पता है सैंतीस में से छह छह के कितने पेयर बनेंगे, छह पेयर बनेंगे। आपको सैंतीस पद हैं तो सैंतीस में छह छह के कितने पेयर बनेंगे? छह। तो कितना पद बचेगा? एक। क्योंकि जो छह छह पद बनेंगे उनका रिजल्ट क्या बनेगा? जीरो। आपको यदि इसमें थोड़ा सा डाउट हो रहा हो तो जितने पद होते हैं, जितने की सीरीज बन रही है रिजल्ट दे रही है, छह की सीरीज रिजल्ट दे रही है आपको, तो छह से भाग दे दो और जो शेषफल बचेगा उतने ही पद निकाल लो। जैसे आप इसमें छह से भाग देंगे तो आपका शेषफल क्या आने वाला है? जो शेषफल यानी रिमाइंडर बचेगा, रिमाइंडर कितना बचने वाला है यहां पर? एक। इसका मतलब ये हुआ कि आपको जो सीरीज है उसमें बाकी टर्म से, बाकी पदों से कोई लेना देना नहीं है, बस एक पद से लेना देना है। मतलब लास्ट में कितना पद बचेगा? एक। बाकी सब रिजल्ट जनरेट करके क्या बना देंगे? जीरो। तो आप यहां पे देखें कि जैसे ही हमने सीरीज को सॉल्व किया तो सैंतीस पद थे, छत्तीस पद क्या हो जाएंगे? जीरो, क्योंकि छह छह के छह पेयर बनेंगे और हर छह पेयर में क्या बनना है? जीरो। तो सैंतीसवां पद जो आएगा वो क्या, कहां से स्टार्ट होगा भाई? यहां से। इसका मतलब सैंतीसवां पद क्या होगा? वन अपॉइंट टू। बाकी छत्तीस क्या बन चुके होंगे? जीरो। ये हैं छत्तीस पद, ये छह छह की सीरीज बनेंगी इसमें, ये सब जीरो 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 बनती चली जाएंगी और लास्ट में जो सैंतीसवां पद आएगा वो क्या आएगा? वन अपॉइंट टू, और आंसर क्या बन जाएगा? One upon two. Close. बात समझ में आ रही होगी मुझे उम्मीद है। बस आपको ये ऑब्जर्व करना है कि वो सीरीज कहां तक जा रही है, उस सीरीज का रिजल्ट निकालो, जितने की सीरीज है उससे टर्म्स में पदों में भाग दे तो जो शेषफल है उतने पदों को सॉल्व कर लो, सीधे आंसर। देखते हैं अगला क्वेश्चन कह रहा है find the value of given series up to 28 terms. 28 पदों तक इस समीकरण का मान ज्ञात करना है। 28 पदों तक कहना कह रहा है तो हमें पहला फोकस ये रखना है कि ये सीरीज कितने टर्म्स की है, कितने टर्म्स के बाद रिपीटेशन, रिपीटेशन स्टार्ट हो गया है। आप ध्यान देंगे इसमें रिपीटेशन जो स्टार्ट हुआ है, आप देखेंगे टू अपॉन सेवन है तो प्लस का टू अपॉन सेवन, आप देखेंगे यहां से एक दो तीन चार पांच छह, आप देख रहे हैं ये यहां से जीरो जा रहा है, यहां पे आप देखेंगे कायदे में यहां पे एक और टर्म्स दे देगा ये टू अपॉन सेवन, ये टाइपिंग मिस्टेक है थोड़ी सी। अब आप यहां पे देख पा रहे हैं टू अपॉन सेवन यहां पे जाके रिपीट हो रहा है, इसका मतलब कितने टर्म्स की सीरीज है? छह टर्म्स की सीरीज है। तो आपको छह का रिजल्ट निकालना है, इनका रिजल्ट निकालना है। आप देख पा रहे हैं टू अपॉन सेवन से टू अपॉन सेवन, क्योंकि ये प्लस का और ये माइनस का है, माइनस वन अपॉन सिक्स से प्लस वन अपॉन सिक्स दोनों कैंसिल आउट, ये प्लस का वन अपॉन थ्री है, ये माइनस का वन अपॉन थ्री, दोनों कैंसिल आउट। इसका मतलब क्या बचेगा लास्ट में, जो मतलब ये सीरीज है ये छह छह की क्या रिजल्ट दे रही है आपके लिए? जीरो, जीरो रिजल्ट दे रही है। कितने टर्म्स हैं? अट्ठाईस। अब यदि आप अट्ठाईस में छह की सीरीज बन रही थी इससे भाग देंगे तो आपका जो शेषफल यानी रिमाइंडर जो बचेगा, शेष जो बचेगा वो कितना बचेगा? चार। इसका मतलब ये आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी, अट्ठाईस में छह से भाग दिया चार शेषफल, तो शुरू के चार टर्म्स का रिजल्ट निकाल दो और सीरीज का पूरी का रिजल्ट दे देगा वो आपको। मुझे उम्मीद है आपको बात समझ में आ रही होगी। देखते हैं किस तरीके से कहना चाह रहा है ये।
अट्ठाईस में अट्ठाईस पद हैं, उनमें से जो चौबीस पद हैं, क्योंकि चौबीस पदों में छह छह के चार पद मिलेंगे, चौबीस पद जो है वो क्या रिजल्ट बनाएंगे, जीरो, और बचेंगे कितने, चार पद। तो उनकी स्टार्टिंग कहां से होगी, यहां से। तो वो चार पद कौन कौन से होंगे, टू अपॉन सेवन जो चौबीस के बाद में आएंगे, माइनस के वन अपॉन सिक्स प्लस के वन अपॉन थ्री और माइनस में टू अपॉन सेवन, ये आएंगे भाई, ठीक है। अब ये अट्ठाईस पद हो गए, चौबीस जीरो बनने और चार ये। अब इन चार में भी आप देख पा रहे होंगे ये टू अपॉन सेवन है प्लस का और ये टू अपॉन सेवन है माइनस का, तो ये भी कैंसिल आउट हो गया। अब क्या बचे, दो, तो इन्हें सॉल्व कर लीजिए, माइनस के वन अपॉन सिक्स है, ये प्लस के वन अपॉन थ्री है, तो one upon three minus one upon six. और आपको मुझे पता है घटाना तो आता ही होगा, नहीं आता तो वो भी बता दूंगा आगे चल के। जब भी आपको घटाना हो तो एलसीएम ना लेके नीचे वाले मानों को समान कर लो। नीचे वाले मानों को समान करने के लिए यहाँ पर छः है, यहाँ छः बनाने के लिए कितने से मल्टीप्लाई करेंगे, दो से, और यहाँ भी दो से मल्टीप्लाई कर दो। जब भी कोई भिन्न होती है अंश बटे में हर और उसका हर यानी कि न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर सेम हो जाए तो ऊपर वाली वैल्यू से ऊपर वाली वैल्यू को सीधे सब्ट्रैक्ट कर दो, घटा दो। यहाँ दो है, यहाँ एक है, दो में से एक गया क्या बचेगा, एक, और नीचे दोनों में क्या है, छः, और it will be the final answer. और ये आपका आंसर है। मुझे उम्मीद है कि आपको मजा आ रहा होगा, चीज़ें समझ में आ रही होंगी, अच्छे से क्लियर हो रही होंगी। नहीं हो रही है बिल्कुल टेंशन ना लें, जो व्हाट्सअप नंबर है आप उस पर मेरे को मैसेज किया करें कि हाँ मुझे यहाँ पे थोड़ा सा डाउट है, मैं आपको व्हाट्सअप पे भी सपोर्ट करूंगा, ठीक है। आगे देखते हैं, फिर से ये वाला क्वेश्चन है, आप खुद ऑब्जर्व करें, यहाँ पर वीडियो को पॉज करना, देखना कहाँ पर रिपीट हो रही है कितनी सीरीज, और उसके बाद में आप इसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। चलिए मैं बताता हूँ अभी फिलहाल तो आपको यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर कि वो सीरीज है कहाँ पर रिपीट हो रही है, ये देखें प्लस का वन अपॉन थ्री है, प्लस का वन अपॉन थ्री कहाँ से स्टार्ट है, यहाँ पर, यानी कि ये यहाँ से चली थी और यहाँ पर रिपीट हो रही है, यानी कि यहाँ तक जाएगी। ये देख लेते हैं हम कितने पद हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, छः की है ये भी, छः की सीरीज है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। यहाँ पर भी कितने की सीरीज बननी है, छः की। अब आप यहाँ पे देखें कि जब ये छः की सीरीज है तो छः का रिजल्ट देख लें, जरूरी नहीं है हर बार जीरो आए, आ रहा है बढ़िया बात है, हो सकता है वो एक आता, दो आता, तीन होता, तो उसी के अकॉर्डिंगली छह बार छह की सीरीज है तो जितनी बार वो रिपीट हो उतनी की मल्टीप्लाई कर देंगे हम। यहाँ पे हम देख पा रहे हैं कि वन अपॉन थ्री प्लस का, ये माइनस का, क्या बनेंगे जीरो, ये माइनस का वन अपॉन फाइव, ये प्लस का, क्या बनेंगे जीरो, ये प्लस का वन अपॉन टू, ये माइनस का, क्या बनाएगा जीरो। इसका मतलब वो छः की सीरीज है और छः की सीरीज क्या रिजल्ट दे रही है हमें, जीरो। अभी भी ये आया हुआ क्वेश्चन है और मैक्सिमम आया हुआ क्वेश्चन है और इसी पैटर्न से बिलोंग करते हैं वो क्वेश्चंस, ठीक है। अब यहां पर हम बात करते हैं कि कितने पद हैं इसमें, तिरपन, फिफ्टी थ्री। तो छह छह की सीरीज जो है तिरपन पदों में जब आएगी तो तिरपन में छह से भाग देंगे तो रिमाइंडर यानी जो शेषफल होगा वो कितना बचेगा भाई, छह अट्ठे अड़तालीस, कितना शेषफल बचेगा पांच। इसका मतलब जब आप सीरीज बना रहे हो तो देखोगे छह छह के आठ बार टोटल सीरीज रिपीट करेगी छह छह के पेयर में, वो आठ बार रिपीट करेगी और हर बार क्या आएगा उसका रिजल्ट जीरो। जब उसके अड़तालीस पद पूरे हो जाएंगे तो उसके बाद में पांच पद और बचेंगे और वो सीरीज कंप्लीट नहीं हुई, इसका मतलब अब हमें वो पांच पद लिखने पड़ेंगे। तो हम देख लेते हैं पांच पद कौन कौन से होंगे यहाँ पे, देखते हैं पांच पद यदि हमें यहाँ पे देखने हो तो देखो यहाँ पे पांच पद कौन कौन से, ये हैं पांच पद, एक दो तीन चार पांच। लिख लेता हूं मैं, आपको ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो जाएगा। Minus one upon three plus one upon five, ये पांच पद बच गए थे, यही रिजल्ट देंगे आपका, इसी से आंसर आने वाला है। हमने देखा ठीक है भाई ये वाले बच गए हैं, देख लेते हैं क्या रिजल्ट दे रहे हैं। ये प्लस का वन अपॉन थ्री है, माइनस का वन अपॉन थ्री है, कट गए। ये माइनस का वन अपॉन फाइव है, ये प्लस का वन अपॉन फाइव है, कैंसिल आउट। क्या बचा जी, one upon two, and it will be the final answer. मुझे उम्मीद है कि आपको चीज़ें समझ में आ रही होंगी, आप ऑब्जर्व कर रहे होंगे, अच्छे से चीज़ों को जानने होंगे। ठीक है, थोड़ा सा चेंज करते हैं क्वेश्चन को, थोड़ा चेंज करते हैं। ये भी काफ़ी फेमस पैटर्न है, इस पे भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इसमें मैं आपको डिटेल से समझाऊंगा तो थोड़ा टाइम लगेगा, मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूं कि आपको क्या चीज़ देखनी है। कोई भी तरीके बता सकता है, कोई भी टीचर। स्टूडेंट तभी मैथ्स अपना अच्छा कर सकता है जब उसे ये पता चल जाए कि कौन सा तरीका कहाँ पे लगाना है और क्यों लगाना है। क्यों क्यों का जवाब जब मिलने लगा आपको, इसका मतलब आपका मैथ्स अच्छा हो रहा है। ठीक है, देखते हैं यहां पे देखना आप, जब भी आपको ऐसा क्वेश्चन मिलेगा वो कह रहा है सत्रह पदों तक, यानी कि ये एक पद है पूरा ब्रैकेट में, ये दो हो गए, ये तीन हो गए, चार पांच छह सात, सत्रह पदों तक। तो आपको एक चीज तो समझ में आ गई होगी कि ये सॉल्यूशन करने बैठोगे मारे जाओगे, नहीं होगा। तो इसकी पहचान क्या है और तरीका क्या है, इसे बताता हूं मैं। पहचान देखें पहले, पहचान ये देखें कि इन तीनों में सबसे छोटा टर्म क्या है, एक। सबसे छोटी वैल्यू कौन सी है, एक। अगले वाले वैल्यू में जाना, अगले वाले ब्रैकेट में सबसे छोटी वैल्यू क्या है, दो। इसमें सबसे छोटी वैल्यू एक है। ये ऑर्डर हो सकता है ये दो यहां होता है, यहां होता है, यहां, इससे फर्क नहीं है। छोटी वैल्यू को छोटी से कंपेयर करो, बड़ी को बड़ी, बड़ी से, जो जो वैल्यू उन्हें उसी ऑर्डर में कंपेयर करो। आप देख रहे हो यहाँ सबसे छोटी वैल्यू एक थी, यहाँ दो है, क्या हो गई वो दो गुना। सबसे बड़ी वैल्यू देखना छह है, यहाँ सबसे बड़ी वैल्यू बारह, ये भी क्या है दो गुना। और जो बच गई है तीन, उसे देखना, ये भी क्या है दो गुना। इसका मतलब हर वैल्यू सारी क्या हो रही है आपस में दो गुना। ऐसे ही आप यहाँ देखो, यहाँ पे एक है सबसे छोटी वैल्यू और यहाँ पे सबसे छोटी वैल्यू दो, क्या हो रही है ये दो गुना। यहाँ पे सबसे बड़ी वैल्यू सात है और यहाँ पे सबसे बड़ी वैल्यू चौदह है, ये क्या हो रही है दो गुना। और जो बची है वो वैल्यू भी क्या हो रही है दो गुना। इसका मतलब ऊपर और नीचे दोनों जगह सीरीज एक ही पैटर्न में फॉल आगे बढ़ रही है। यहां पर भी देखोगे एक से तीन, तीन गुना, तीन से तीन गुना, छह से तीन गुना। यहां पे देख लीजिए एक से तीन गुना, चार से तीन गुना, सात से तीन गुना, मतलब सेम पैटर्न बनेगा। जब जब ऐसा क्वेश्चन हो, आप सीरीज की पहचान मैंने आपको बता दी है, जैसे ही आपको लगे कि हाँ हर डिजिट में मल्टीप्लाई हो रही है ऊपर और नीचे सेम सेम तरीके से वो आगे बढ़ रही हैं ऊपर और नीचे, तो आपको कुछ नहीं करना, तरीका मैं बताता हूं, उसके बाद सीधे आंसर पे मूव हो जाएंगे, सीधे आंसर पे। जब भी बस एक बार पहचान कर लेनी, पहचान हो गई, आपको उसका पहला पद लिखने हैं, छह तिया अठारह गुणा एक बराबर अठारह, इसका पहला पद सात चौक अट्ठाईस एकम अट्ठाईस, और यही आंसर है। इसे यदि सॉल्व करना है सॉल्व कर लीजिए, दो से काटेंगे नौ, दो से काटेंगे चौदह, and it will be the final answer. पूरे सत्रह पदों को सॉल्व करते तो भी यही आंसर आना था, और इतना सॉल्व किया तो भी यही आंसर है। तो आपको बस पहचान करनी है कि ऊपर वाला जो पैटर्न है वो नीचे वाले पैटर्न के समान होना चाहिए, एक जैसा होना चाहिए। जब भी ऐसा होगा आपको पहला पद लिखना है, बटे में दूसरा पद और सीधे आंसर। ठीक है, अगला क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को देख लें आप, इसमें पहचान कर लें आप, पहचान करेंगे, यहां दो है सबसे छोटा, यहां सबसे छोटा चार, डबल हो रहा है, आप देख पा रहे होंगे ये डबल हो रहा है, यहाँ तीन से ये डबल हो रहा है, यहाँ पाँच से ये डबल हो रहा है। क्या यहाँ भी ऐसे ही बढ़ रहे हैं? देख लेते हैं, चार से डबल हो रहा है, पाँच से डबल हो रहा है, सात से डबल हो रहा है, सेम पैटर्न। अब आपको पता है क्या करना है, सिर्फ सेकंडों का खेल है ये, दो से तीन सेकंड में आपका आंसर आने वाला है। इतनी बड़ी ग्यारह पदों तक ऐसे एक दो तीन चार पाँच छः ऐसे ग्यारह पद थे, आपको बिल्कुल क्लोज कर देना है। पहला पद देख लें, पाँच तिया पंद्रह दूनी तीस, पहला पद तीस है बटे में सात पंजे पैंतीस चौका एक सौ चालीस, जीरो से जीरो, तीन बटे चौदह। जिस समय मैं चैप्टर वाइज कराऊंगा आपको डिटेल में समझाऊंगा ऐसा क्यों होता है, क्या वजह है। यहाँ समय कम होता है थोड़ा सा, तो मेरे को शॉर्ट में चीज़ें करानी पड़ती हैं, हालांकि मेरा मन नहीं करता, मैं समझाना चाहता हूँ आपको डिटेल में। ठीक है, आपको पहचान करनी है पहला पद बटे में इसका पहला पद और सीधे क्लोज, सीधे आंसर आएगा आपको। और हमेशा ये लॉजिक पास होना है, कहीं पे भी नहीं रुक, रुक सकते आप इसमें। ठीक है, जैसा कि हमेशा मैं करता आया हूँ, आपको एक क्वेश्चन देता हूँ, आप में से मैक्सिमम स्टूडेंट आंसर देते हैं और मुझे बहुत अच्छा लगता है। मैं खुद कमेंट बॉक्स को देखता हूँ कि हाँ कितने लोग आंसर दे रहे हैं। कुछ हैं आलसी लोग, नहीं देना चाहते, आंसर आ रहा है फिर भी नहीं देना चाहते। भाई प्लीज़ आप आंसर दिया करो, आपके आंसर से मुझे कॉन्फिडेंस मिलता है कि हाँ आप लोग समझ पा रहे हैं। ये क्वेश्चन देखिए अच्छे से, और इसका जो भी रिजल्ट जनरेट होगा, मुझे नहीं पता है कितनी की सीरीज है, कहाँ पर रिपीट कर रही है, हो सकता है दो पद बाद, तीन पद बाद, चार पद बाद, पाँच छः, कितने के बाद रिपीट कर रही है, आप देखिए और उसके अकॉर्डिंग रिजल्ट निकालिए और कमेंट बॉक्स में अपना आंसर जरूर देना। और लास्ट में मैं कहना चाहूँगा, आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर भी Darshan Academy के ऐप के लिंक को देख सकते हैं और उसे डाउनलोड कीजिए और बहुत सारी चीज़ें आपको वहाँ मिलने वाली हैं। जय हिंद और जय भारत।